नमस्कार, आज मैं लेकर आई हूँ कुछ खास बातें। 10 मार्च 2022 क्यों है खास और 14 मार्च 2022 को क्या होगा? घबराइए नहीं, आइए जानें। 10 मार्च 2022 को है राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस और 14 मार्च मॉपअप दिवस, जिसमें पहले दिन यानी 10 मार्च को एक वर्ष से 19 वर्ष तक के सभी बच्चों को कृमिनाशक अल्बेंडाजोल की दवा दी जाएगी। दवा सभी स्कूलों एवं आंगनवाड़ी केंद्रों पर खिलाई जाएगी। पहले दिवस यानी 10 मार्च को राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के दिन जो बच्चे छूट जाएंगे, उन छूटे हुए बच्चों को 14 मार्च मॉपअप दिवस के दिन दवा खिलाई जाएगी। उसके बाद भी जो बच्चे छूट जाते हैं उन्हें आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहिया की मदद से बच्चों को चिन्हित कर 15 मार्च से 17 मार्च तक दवा खिलाई जाएगी। अब जानें दवा खिलाने का सही तरीका क्या है और सही मात्रा क्या है। एक वर्ष से दो वर्ष तक के बच्चों को 400 mg की गोली की आधी गोली यानी 200 mg गोली देंगे और उसे चूरा बनाकर पानी में घोल कर देंगे। तीन वर्ष से 19 वर्ष तक के सभी बच्चों को 400 mg की एक गोली देनी है। यह अल्बेंडाजोल की गोली चूस कर या चबा कर खाना है। अल्बेंडाजोल की गोली कभी भी खाली पेट नहीं खाना है। दवा खाने के बाद उल्टी, चक्कर, सिर दर्द, पेट दर्द या बेचैनी जैसी मामूली प्रतिकूल प्रभाव देखे जाते हैं, जो अपने आप ठीक हो जाते हैं। अपने बच्चे को कृमि से होने वाले कुपोषण से बचाने के लिए राष्ट्रीय कृमि मुक्ति कार्यक्रम के दौरान अल्बेंडाजोल की गोली अवश्य खिलाएं और अपने बच्चों को कुपोषण से बचाएं। धन्यवाद।